नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं ब्रेड पकोड़ा की रेसिपी वीडियो, जो कि बनाने में थोड़ा सा मुश्किल लगता है, लेकिन मैंने ये मुश्किल काम भी आसान कर दिया है। आप इसे मिनटों में बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने बेसन को छान लिया है। ये 500 ग्राम के आसपास बेसन है और साबुत धनिए को मैंने इस तरीके से दो टुकड़ों में हल्का सा इसको दरदरा कर लिया है। और यहाँ पर तीन चार हरी मिर्ची हैं, एक प्याज बारीक कटा हुआ, हरा धनिया कटा हुआ। तो बेसन में सबसे पहले नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन, हाथों से करस करके डालेंगे इसको, और आधा पिंच जाएगा इसके अंदर हींग, यानी आधे चम्मच से भी कम ही डाला है मैंने, और थोड़ा सा मिर्च पाउडर डाला है। और कलर के लिए डालेंगे हल्दी पाउडर, ये भी थोड़ा ही डाला है मैंने, दो चुटकी के करीब। तो थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती डाल दिया मैंने वैसे ही, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर से डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब बेसन का घोल कैसे बनाना है, आप ये चीज़ बिल्कुल ध्यान से देख लेना। पहले तो थोड़ा थोड़ा पानी डालना है इसके अंदर और एक इसका
पानी पत्ता ही नहीं
घोल बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे पहले तो। तो ब्रेड पकोड़ा का ना घोल एकदम अच्छे से होना चाहिए। इसको तीन चार मिनट अच्छे से फेंटेंगे, तब जाकर ये घोल हमारा रेडी होगा।
ओ तो मैं लगा
और इसको 10-15 मिनट रेस्ट पर भी रखेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इस तरीके से इसको फेंटते जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आपको बेसन को तीन चार मिनट इस तरीके से ही फेंटना है।
कि जब तक इसको मिक्स करते रहना तब तक इसके अंदर वो गांठें ना आए,
तो मुझे थोड़ा ये गाढ़ा लग रहा था, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लिया है।
इसको ना ज़्यादा पतला करना है और ना ही ज़्यादा इसको मोटा रखना है। अगर पतला रखोगे तो पतले
तो सबसे पहले ना बेसन का घोल बनाकर रख देंगे।
से क्या होगा, जो हमारे ब्रेड उनके अंदर तेल भर जाएगा, इसीलिए ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला।
और मैंने आलू है जो पहले ही उबाल कर रखे हैं, और आलू भी ठंडे होने के लिए रख दिए हैं। और तब तक बेसन का घोल रेडी कर लेते हैं और इसको रखेंगे दस पंद्रह मिनट रेस्ट पर, तब तक आगे की तैयारी कर लेंगे।
ठीक है, इसको ऐसे मिक्स करते रहेंगे, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। देखते ही देखते आप देखेंगे ये मैं ये जो हमारा बेसन है पूरी तरह से मिक्स हो गया है।
आप इस तरीके से ब्रेड पकोड़ा ज़रूर से बनाकर खाना सर्दियों के टाइम में, इस टाइम में बहुत ही ज़्यादा गजब के लगते हैं।
अब इसके अंदर बुलबुले भी उठने और ये फूल के रेडी हो गया है।
और आपको याद दिला दूँ, मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आ रहा है, नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक करना, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।
हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो पूरे लगा के बनाते हैं, तो आप सभी ऐसे ही दिल से कमेंट कीजिएगा और बताइए आपको ये रेसिपी ब्रेड बनाने की कैसी लगी।
तो बेसन को मैंने अच्छे से घोल दिया है, आप इसको रख देंगे ढककर दस से पंद्रह मिनट के लिए।
जितने भी हम इसके अंदर मसाले यूज़ करते हैं हम सभी घर से यूज़ करते हैं और घर पे ही बनाते हैं।
तब तक आलू की स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो आलू का छिलका है जो मैंने अलग कर दिया है।
और इसको बारीक कैसे करना है ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक गिलास लिया है, इसकी मदद से मैं इसको बारीक कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। और इसमें हरी मिर्ची और प्याज भी ऐड कर दिया है।
कलर डाल लेना
जो प्याज नहीं खाते वो प्याज को स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है कलर के लिए। आधा चम्मच के करीब मिर्च पाउडर डाला है मैंने। और नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से आधा चम्मच के करीब।
बताना है कुछ
फिर से हींग ऐड किया मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब। बैटर में भी हींग डाली है मैंने और स्टफिंग में भी हींग डाली है। और आधा चम्मच से भी कम डाला है मैंने गरम मसाला, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, बस आधा चम्मच से भी कम ही ऐड किया है। तो मसाले हैं यहाँ पर अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है और जो धनी धनिया है जो हमने दो टुकड़ों में रखा था इस तरीके से, इसको भी डाल देंगे। इसका बहुत ही गजब का फ्लेवर आता है। और इन मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये काम हाथों से ही कर रही हूँ मैं, क्योंकि हाथों से जो काम होता है वो और किसी चीज़ से नहीं होता। इसको बिल्कुल अच्छे से ही मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरीके से सभी मसाला है आलू में चारों तरफ जाना चाहिए। बाद में इसमें हरा धनिया ऐड कर दिया मैंने ढेर सारा और स्टफिंग बनाकर रख लेंगे साइड में। और ब्रेड है जो इनको ये देखिए इस तरीके से भर लेना है। दोनों ब्रेड पर आधा आधा चम्मच ये लगाया मैंने आलू का मसाला। आप इस आलू के मसाले को एक पैन में भी बना सकते हैं, जैसे प्याज को हल्का हल्का फ्राई करके उस तरीके से बना सकते हैं, लेकिन मैंने आलू में डायरेक्ट मसाले डालकर इसी तरीके से बना लिए। और ब्रेड को इस तरीके से चारों तरफ चाकू की मदद से आलू है लगा दिया है मैंने इस तरीके से।
तो बस तैयार है बन जाए
तो ये देखिए रेडी हो गए हैं हमारे ब्रेड। और यहाँ पर ये मिर्ची वाला ब्रेड बना रहे हैं ये, तब तक मैं आगे की तैयारी कर रही हूँ वहाँ पर, क्योंकि साथ ही साथ तलना है इनको। रिफाइंड ऑयल रखा है मैंने कढ़ाई में गर्म होने के लिए। और दो तीन ब्रेड रह गए थे, ये इन्होंने कहा कि तब तक मैं इनको भर लेता हूँ। मैं आगे की तैयारी करने लगी और देखते ही देखते सभी ब्रेड इस तरीके से भर लिए हमने। तो सात से आठ ब्रेड थे ये, इस तरीके से ही भर कर रख लिए हैं ताकि तलते वक्त कोई इसमें दिक्कत ना आए, फटाफट इनको तलते जाएं। इस तरीके से पहले ही सभी भर कर रख लेंगे इस तरीके से। ये देखिए भर कर रख लिए हैं। अगर आप ऑयली खाना नहीं खाते हैं, बिना तला तला हुआ नहीं खाते हैं, आप इनको ऐसे ही खा सकते हैं।
ठीक है।
और अब क्या करेंगे, बैटर को एक बार अच्छे से मैंने इसको फिर से फेंट लिया है और इसमें इस तरीके से ब्रेड को डालेंगे और बेसन में अच्छे से डबोएंगे और सीधा डाल देंगे कढ़ाई में। कढ़ाई का तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और एकदम ये ऊपर की तरफ आने चाहिए। और कुछ ब्रेड हैं जो मैंने इस तरीके से काट भी लिए हैं, क्योंकि कढ़ाई में एक एक बार में एक ही ब्रेड तलता है ये बड़े वाला। इस तरीके से मैंने दो, दो चार हैं जो काट भी लिए हैं, क्योंकि साइड से इस तरीके से डालते जाएंगे। और बच्चे हैं जो बड़ा ब्रेड नहीं खाते हैं, इस तरीके से छोटे भी बना लिए हैं मैंने कटिंग करके इस तरीके से। और इनको अच्छे से पकाएंगे।
इसमें सॉस की पुड़िया लिया।
और इसी तरीके से सारे के सारे ब्रेड पकौड़ा हैं जो फ्राई कर लिए हैं। और इन्हें आप दही से या हरी चटनी है या लाल चटनी है, टमाटो केचप या किसी भी चीज़ के साथ आपको ये पसंद है खाना, आप उसी के चीज़ से खाना इसको।
मसाला ले ब्रेड वाला।
और यहाँ पर लिया है मैंने दही और इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है। और एक ब्रेड है जो मैं आपको कटिंग करके भी दिखा रही हूँ, क्योंकि ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बने हैं और एकदम ये फूले फूले और ऊपर से थोड़े से इस तरीके से क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। और जो बैटर था ना, मैंने उसमें रिफाइंड ऑयल डाला था दो चम्मच के करीब, मैं आपको बताना भूल गई थी। तब आप ब्रेड तलने लगे ना, तब आप इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल लेना। इससे क्या होता है, ब्रेड है जो एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। इसी के साथ thank you. आप भी इस तरीके से ज़रूर से बनाना ब्रेड।